चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक सेर करना ना बुलें Ready Start उपाध्यक्ष महोदय बजट पर जो चर्चा चल रही है उसमें भाग लेते हुए मैं भी अपने विचार सदन के सामने प्रस्तुत करना चाहता हूँ इस पर विचार करते समय दो इस्थितियों को हमें द्रिष्टी में रखना होगा एक द्रिष्टी या है कि किस इस्थिती से हमारा देश गुजर राए उसमें हमें क्या करना है और दूसरी द्रिष्टी या है कि भाविश्य में देश को किस दिसा में जाना चाहते हैं ले जाना चाहते हैं जब तक इन दोनों द्रिष्टी कोडों को सामने रखते हुए इस बजट को नहीं जाचेंगे तब तक हम यह निरने नहीं कर पाएंगे कि यह जो बजट हमारे सामने रखा गया है वह देश की द्रिष्टी से उचित बजट है या नहीं जब मैं इस समय की इस्थती को देखता हुँ तो मेरे सामने देश की संकट कालीन इस्थती आ जाती है किस तरह से चीन और पाकिस्तान की तरब से हमको खत्रा है किस तरह से वे देश पर हमला करना चाहते हैं और किस तरह से हमारी आपसी एकता को मिटा कर हमको लड़ा कर देश में देश द्रोग फैलाना चाहते हैं इसके साथ ही साथ जब मैं पिछले बजट को सामने रखना हूँ तो मुझे यह कहना पड़ता है कि आज का बजट चाहे जिस इस्थती में भी रखा गया हो बहुत सुन्दर बजट है एक इमानदार कोशिस हमारे वित्मंत्री महुध ने इस बजट को तयार करते समय की है लेकिन एक राजनीतिग्य की दिष्टी से जब मैं देश के भविश्य की ओर देखता हूँ तो मुझे यह कहने में कोई संकोज नहीं होता है कि कोई विशेश समाधान इस बजट से नहीं निकलता मैं जिस पार्टी से संबंद रखता हूँ उसका जो उद्देश से है उसको सामने रखते हुए मैं यह कह सकता हूँ कि जो हमारे सामने आदर्स है वे सब आज ही पूरे नहीं हो सकते हमारे विद्वमंत्री या हमारी सरकार आज ही सब कुछ नहीं कर सकती या स्वर्ग लाकर हमारे सामने खड़ा नहीं कर सकती लेकिन फिर भी यह मैं अवश्य देखना चाहता हूँ कि हमारा दिश आगे बढ़ रहा है या नहीं जिस दिशा में हम आगे नहीं बढ़ रहे हैं उसे देख कर हमें निरासा अवश्य होती है जो प्रस्ताव कांग्रेस अधिवेशन में पास हुआ उसके मूलभूत विचार मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वहां हमने यह निश्चे किया था कि वर्तमान पंचवर्सी योजना खतम होने तक देश की जनता की जरूरत की चीजें पूरी कर दी जाएंगी उपाध्यक्ष महोदय उसमें हमने साप साप कहा था कि जो गरीब वर्ग है जिसकी गरीबी के बारे में सभी जानते हैं उसको देश की आमदनी का जो आवसत है वह अवश्य ही मिल जाएगा और इस दिसा में हमारा प्रेत्न जारी रहे हमारा जो भजट है उसको जब तक अपनी आर्थिक ववस्था या अपने विचारों के अनुसार नहीं आखेंगे तब तक उस धेय की पूर्ती नहीं हो सकती यदि इस दिर्ष्टी से अपने बजट को देखते हैं तो हम इसे ना अधिक और ना कम नंबर दे सकते हैं मेरी प्रात्ना या है कि सरकारी या सरकार जिन संस्थाओं को सयोग देती है उन्हें आदेश दिया जाए कि वे देश की उन्नती का विचार करें परन्तु खाने की पुष्टी देकर नहीं यह कारे सिग्र से सिग्र होना चाहिए इसका कारण यह है कि उच्च स्रेड़ी आम जनता का आदर्स होती है और जो कुछ उच्च स्रेड़ी के लोग करते हैं उसकी नकल कनिष्ठ स्रेड़ी के लोग करते हैं इसलिए यह काम पहले उच्च स्रेड़ी पर हो जाए तो आम जनता पर उसका प्रभाव अवश्य गहरा पड़ेगा सप्ताह में दो बाल भोजन छोड़ने का जो मेरा सुझाओ है इससे ना केवल अनाज वरन इंधन टेल कोईला आदी सब की बचत होगी भोजन छोड़ने के अलावा अन बचाने का और भी एक तरीका है वह भी सामुहिक सामाजिक शिरणी पर किया जा सकता है जानते हैं कि इस देश में दस प्रतिसत अन कौन खराप करता है कीड़े पंची बंदर और बोरिया ठीक ना होने से अनाज गिर जाता है और मिटी में मिल जाता है यह विचारनी है इस प्रकार असी लाख टन बरबार होने वाले अन को बचाया जाए जो भारत वर्ष को किसी भी देश से अन की भिक्षा मांगने की आवसकता नहीं परेगी श्रीमन यह अपराद कबूतरों, बंदरों, कीणों, आदी का नहीं है यह अवश्य ही हमारा अपराद है आज तक विदेशों से हमको अनाज मिलता रहा है इसलिए हम लापरवा थे इसलिए अनाज का विनास होता रहा परन्तु अकाल पड़ेगा जैसा की इस वर्स पड़ा है तभी हम जागे तो या फीक नहीं है हमें अन के नाज को रोकने की सतत कोशिस करनी चाहिए उसकी बचत करना हमारा परम करतव्य है यह काम हर किसान, बच्चा और युवक कर सकता है और उन्हें करना चाहिए अन बचाने की समस्या केवल कानून के जरिये हल नहीं होगी यह बात भी सामाजिक चितना पर निर्भर है विडाम बात भी सकता हो बीर वन्हें है यह बात भी मोई करने बात भी चाहिए झाल झाल